इस वीडियो का टॉपिक है Conversion of minutes to hours हमने minutes को hours में convert करना है जैसे कि हम जानते हैं कि minute छोटा unit है और hours बड़ा unit है इसलिए जब convert करेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा 60 से divide करना पड़ेगा क्योंकि 1 minute equal होता है 1 by 60 hours के इसको समचने के लिए एक मिसाल ले लेते हैं मिसाल के तोर पे हमने 660 minutes को hours में convert करना है minutes के लिए short form में हम m.i.n.s लिखते हैं 660 minutes को हमने hours में convert करना है तो जब भी हम छोटे से बड़े unit के तरफ जाते हैं तो हम हमेशा divide करते हैं इसलिए हम क्या करेंगे 660 divided by किस से divide करेंगे 60 से और जब 60 से divide करेंगे तो minutes की जगा पे अब आ जाएगा hours hours के लिए हम h लिखते हैं अब ये 0 और ये 0 cancel हो जाएगा 6106 और 611 066 हो जाएगा तो हमारा answer आ गया 11 hours यानि 660 minutes equal है किसके 11 hours के तो इस तरह से हम minutes से hours में convert कर सकते हैं एक और सवाल देखते हैं ये है 24 by 7 minutes 24 by 7 minutes को हमने hours में convert करना है तो इसके लिए हमें 24 by 7 को 60 से divide करना पड़ेगा 24 by 7 divided by 60 और फिर minutes बन जाएंगे hours यहां पर हम लिखेंगे h अब 60 को इस तरह मैंने इस लिए लिखा क्योंकि पहले ये fraction की सूरत में थे तो अगर हम दोबारा fraction इसको denominator में लिखते तो ज्यादा मुश्किल हो जाता तो जब भी fraction में आएं तो आपने इस तरह की devian करनी है 24 by 7 तो अब इस divide की निशान को multiplication में तबदील करेंगे हम जानते हैं कि 60 के नीचे 1 है हर whole number के denominator में 1 होता है जो कि हम नहीं लिखते हैं तो जब ये devian convert हो जाएगा multiplication में तो numerator और denominator की जगा तबदील हो जाएगे तो 60 by 1 आर्स बन जाएगा 1 by 60 आर्स तो अब ये 24 और 60 6 के टेबल से जाएगे 6 tens are 60 हो जाएगा और 6 fours are 24 हो जाएगा अब इसको थोड़ा सा scroll करते हैं और यहां पर इसको rewrite करेंगे 4 by 7 multiply by 1 by 10 तो 4 और 10 भी दुबारा से 2 के टेबल से जाते हैं 2 twos are 4, 2 fives are 10 और ये है आर्स में अब हम यहां पर line लगाते हैं और इस तरफ लिखना शुरू कर देते हैं यह आ गया 2 by 7 2 by 7 multiply by 1 by 5 और ये हैं और ये हैं आर्स में तो 2 ones are 2 आ जाएगा और 7 और 5 जब multiply करेंगे तो 35 आ जाएगा और यहां पर आर्स आ जाएगे क्योंकि हमारा सवाल fraction की सूरत में था इसलिए हम अपने जवाब को भी fraction की सूरत में ही रहने देंगे तो 24 by 7 minutes किसकी equal आया 2 by 35 hours के बराबर आया अब एक word problem देखते हैं एक लैपटॉप की बैटरी टाइमिंग लिखी वी थी कि 450 मिनेटस हैं असद ने यह देखना है कि अगर 450 मिनेटस हैं तो अगर इसको आर्स में convert करें तो कितने गंटे बनते हैं convert the given time into hours तो हमने इस time को hours में convert करना है इसके लिए हम क्या करेंगे हम लिखते हैं 450 और इसको hours में convert करना है तो इसलिए हम इसको denominator में लिखेंगे 60 यानि हम इसको 60 से divide करेंगे 450 मिनेटस को बलकि एक step और भी लिख लेते हैं 450 मिनेटस हैं हमारे पास मिनेटस के लिए short form हम लिखते हैं म, I, N, S तो अब इसको convert करना है hours में तो हम इसको लिखेंगे 450 और denominator में आएगा 60 यानि हम 60 से divide करेंगे तो minutes convert हो जाएगा hours में अब 0 और 0 cancel हो जाएंगे और 6 और 45 3 के table में आते हैं तो यह हमारे पास आ गया 15 बई 2 अब 15 बई 2 को मजीद simplify करते हैं 15 बई 2 hours तो यहां पर divide करेंगे 15 को 2 से तो देखते हैं क्या जवाब आता है 2 7s are 14 आ जाएगा 15 minus 14 1 बचता है point लगाएं यहां पर 0 बढ़ाएं तो 2 5s are 10 आ जाएगा तो इसका मतलब 15 by 2 hours किसके बराबर है 7.5 hours के बराबर है तो उस laptop की battery timing hours में कितना है 7.5 hours इस बात को हम words में लिखते हैं The battery timing is 7.5 hours इस तरह से हम minutes को hours में convert कर सकते हैं आज हमने सीखा conversion of minutes to hours के बारे में आज हम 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 आज ह